हेलो दोस्तों वेलकम टू माई यूटूब चैनल इग्जाम रोड इग्जाम रोड में आप सभी का स्वागत है और आज हम लेक्चर टू अध्याय फर्स्ट रासानिक अफ्क्रिया एम समी करां प्लास टेंत आज हम बारे में बात करेंगे रासानिक अफ्क्रियां के प्रकार के बारे में बात करेंगे पहला है सैयोजन अभिक्रिया सायोजन अभिक्रिया क्या होती है जब दो या दो से अधिक अभिकारक तत्तो हो या योगिक मिलकर एक उत्पाद का निर्मार करते हैं उसे सायोजन अभिक्रिया करते हैं इक्जामपल आप लोग देख लीजिए इसका इक्जामपल आप लोग देख लीजिए यही होता है सायोजन अभिक्रिया अब नेक्स्ट देखिए वियोजन वियोजन अवक्रिया क्या होती है आप लोग देखिए वियोजन अवक्रिया संयोजन अवक्रिया के विपरीत होती है मतलब विपरीत मतलब उल्टा होती है वियोजन अवक्रिया में एकल्पदार्थ वियोजित होकर दो या दो से अधिक पदार्थ बनाते हैं वियोजन अभिक्रिया में एक कल्पदार्थ वियोजित होकर दो या दो से अधिक पदार्थ बनाते हैं उसी को वियोजन अभिक्रिया कहते हैं अब आए नेक्स्ट देखते हैं इसमें नेक्स्ट है इसमें उस्मा अभिक्रिया उस्मा अभिक्रिया क्या होती हैं वे अभिक्रिया हैं जिसमें उस्मा उत्पन्न होती हैं उत्पन्न मतलब निकलती हैं उसे उस्मा छेपी अभिक्रिया कहते हैं अब नेक्स्ट है आपका उस्मा सोसी अवक्रिया क्या होती है वे अभिक्रियाएं जिसमें उस्मा अवसोसित होती है उसे उस्मा सोपी अभिक्रिया कहते हैं नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम लोग संचारण संचारण क्या होता है जब कोई धातु अपने आसपास अमल आदरता आदि के संपर्क में आ जाती है तब संचारित होती है इस क्रिया को संचारण कहते हैं इसका एक्जामपल है देखिए आप चांदी के उपर काली परत और तांबे के उपर हरी परत चड़ाना यही संचारण है अब आईए नेक्ट देखते हैं लोहे का संचारण कैसे होता है हम लोग देखते हैं हवा कहिए यह आकसीजन आकसीजन और आदरता आदरता मिस नमी जो हमारे वातावरण में नमी होती है उसी को आदरता कहते हैं आद के संपर्क में होने के कारण लोहे का संचारण होता है लोहे की सतहों पर भूरे रंग का हाई ट्रेड फेरिस आकसाइड इसका देखी आप लोग सुत्र यफई 2-0-3 इन्टू 2-2-0 की परण चड़ाई जाती है इसे संचारण या जंग लगना कहते हैं जब ये परता जाती होए तो इसी को संचारण या जंग लगना कहते हैं नेक्स्ट टॉपिक देखिए संतूलित रासायनिक समीकरण क्या होते हैं जब किसी रासायनिक समीकरण में विभिन तत्यों के परमाडवों की संख्या दोनों तरब बराबर होती है तो उसे संतुलित रासायनिक समी करण कहते हैं रासायनिक समी करण को इसलिए संतुलित करना आवस्यक है क्योंकि इसके द्वारा हम न केवल समी करण की वास्तविक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं बलकि अभिकार को एवं उत्पादों की वास्तविक संख्या की जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं जैसा कि यहां पर कहा गया है कि राशानिक समीकरण को इसलिए संतुलित करना आवस्त्यक है क्योंकि उसके द्वारा हम केवल समी करण की वास्तविक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और उसके अलावा अभिकार को एवं उत्पादों जो उत्पाद निर्मिद होते हैं उसकी वास्तविक संख्या की कितनी संख्या में हैं उसकी भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं नेक्स्ट देखते हैं काफी जर्नलेटिक टॉपिक है लोहे के वस्तूओं को हम प्यंट क्यों करते हैं यह आपके लगुत्तरी प्रस्नों में हर वर्स पूछा जाता है कि लोहे के वस्तूओं को हम प्यंट क्यों करते हैं आईए इसका अंसर देखते हैं लोहे के वस्तूओं को संचारन से बचाने के लिए संचारन मतलब नमी से बचाने के लिए कि उसमें जंग ना लगे हम पेंट करते हैं पेंट वस्तु की सतह तथा हवा या नमी के बीच देखी इसमें कहा गया है कि पेंट वस्तु की सतह तथा हवा या नमी के बीच प्रत्यक्ष संपर्ट को कर देते हैं जब पेंट हम कर देते हैं किसी वस्तु पर तो वह हवा और नमी को प्रत्यक्ष संपर्क को समाप्त कर देता है इसी लिए हम लोहे के वस्तुओं को पेंट करते हैं लेक्ष्ट है अभिकारक अभिकारक किसे करते हैं आप लोग देखिए अभिकारक ऐसे प्रदार जो रासायनिक अभक्रियाओं में भाग लेते हैं उसे अभिकारक कहते हैं अब उसके बाद इसका अब देखिए नेक्स्ट है उत्पाद उत्पाद किसे कहते हैं ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अभक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं जो अब हम रासायनिक अभक्रि यस फेरस सलफाइड प्राप्त हुआ इसका आफ क्रिया करने पर यहां पर देखिए यफई तथा यस अभिकारक अ तथा यफई यस उत्पाद होते हैं देखिए नेक्षर प्यूस्चन जो आपके एक्जाम में बहुतो बार पूछा गया है देखिए एथिलीन पर हाइड्रोजन की क्रिया से एथेन बनता है क्यों? क्यों बनता है? इसके बारे में हम लोग बात करेंगे इसका एंसर आप लोग देखिए एथिलीन एक असंत्रित ह हाइड्रोकारवन है जिसमें कारवन परमार द्वी आवंध द्वारा जुड़े होते हैं कितने आवंध द्वारा जुड़े होते हैं जब ये हाइड्रोजन से क्रिया करते हैं तो इसका द्वी आवंध द्वारा जुड़े होते हैं जब ये हाइड्रोजन से क्रिया करते है तो द्वी आवंध द्वारा जुड़े होते हैं और नया एकल आवंध द्वारा संत्रिप्त हाइड्रोजन एथेन बनाते हैं देखिए इसमें कहा गया है देखिए एक बारे और देखिए कि नया एकल आवंध द्वारा संत्रिप्त हाइड्रोजन एथेन बनाते हैं यह योगसील अवक्रिया के कारण होता है यह क्रिस अवक्रिया के कारण होता है योगसील अवक्रिया के कारण होता है देखिए नेक्स्ट है उस्मा छेपी अवक्रिया उस्मा छेपी अवक्रिया क्या होती है देखिए वे रासायनिक अवक्रियाएं जिसमें उस्मा उत्पन उत्सर्जित होती है जिसमें से उस्मा उत्पन नहों या उत्सर्जित मतलब निकल जाती हो उसे उस्मा छेपी अभिक्रिया कहते है आईए हम लोग इसका एक्जांपल भी देखते हैं एक मॉल कार्बन और एक मॉल आक्सीजन जब सयोग करता है तो एक मॉल कार्बन डाई आक्साइड बनती है तथा 44.3 किलो कैलोरी 44.3 कैलोरी उस्मा उत्पन होती है अब इसका देखिए यहाँ पर इसका देखिए जब कार्बन प्लस आक्सीजन सयोग करता है तो कार्बन डाई आक्साइड प्लस 44.3 कैलोरी भी उत्पन हो रही है अब आईए हम लोग नेक्स टॉपिक की ओर बढ़ते हैं नेक्स टॉपिक है इसमें उत्क्रमडी अभिक्रियाएं उत्क्रमडी अभिक्रियाएं किसे कहते हैं वे अभिक्रियाएं जो समान परिस्थितियों में अग्र एवं पश्य दोनों दिसाओं में होती हैं अगर दिशा में भी हो पस्य दिशा में भी हो और किसी भी दिशा में पूर्टा को नहीं पहुचती उत्करमरी अविक्रियाएं कह लाती हैं इसका एक्जामपल हम लोग देखते हैं जब फासफोरस पेंटा क्लोराइड को गर्म किया जाता है तब अपघटित होकर फासफोरस ट्राइड क्लोराइड तथा क्लोरीन देता है इसे ठंडा करने पर पुनह फासफोरस पेंटा क्लोराइड प्राप्त होता है देखिए इसका समीकरन देखिए PCL5 जब देखिए यहाँ पेंटा क्लोराइड प्राप्त होता है प्रीविद्यार्थियो अब हम मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जए हिंट